हेलो एब्रीवन च्वागत है आप लोगों का मेरी यूटूब चैनल LWD जॉब में RPSC के द्वारा नई सरकारी सिक्षक भरति का एड़र्टीजमेंट जारी हो चुका है जिसमें 24 विश्यों में वेकेंसी आई है 2202 पर्मानेंट पोस्ट रहने वाली है सरकारी जॉब है सैलरी 65,000 से भी अधिक रहेगी चलिए देख लेते हैं ओफिशल वेबसाइट पर तो यहाँ पर देखें राजिस्थान लोग सिवा आयोग अजमेर के द्वारा 25 अक्टूबर 2024 यानि कल की ही डेट में यह वेकेंसी का नोटिफिकेशन विस्तरित विग्यापन जारी कर दिया गया है पद बिलकुल इस्थाई है सरकारी नौकरी है मादिमिक सिख्षा विभाग के द्वारा यह वेकेंसी जारी की गई है स्कूल लेक्टुरार की पदों में जो है कमी या व्रद्धी की जा सकती है कमी तो नहीं होती है व्रद्धी की जा सकती है अब देख लेते हैं कौन-कौन से subject में वेकेंसी है उसके बाद जो है qualification चेक करेंगे इस criteria देखेंगे Name of subject देखेंगे सबसे पहले हिंदी है ये school lecturer की vacancy है 350 सबसे अधिक पद जो है हिंदी में ही आए है ठीके category wise जो है इनको बाटा गया है यहाँ पर कुल पदों की कितनी संक्या है subject wise वो मैं आप लोगों को बताती जाओंगी यहाँ आप देखते जाएं English में 325 पद है Sanskrit में 64 पदों पर vacancy आई है राजिस्थानी भासा में vacancy है 7 पदों पर पंजावी में 11 पदों पर है उर्दू में 26 विश्य पर History में 90 विश्यों में vacancy Political Science में भी जो है 225 पद है Geography में 210 है Economics में भी जो है Economics में बहुत कम vacancy देखने को मिलती है इसमें भी जो है 35 vacancy आई हुई है Sociology में 16 vacancy Home Science में 16 है Chemistry में 36 vacancy है Physics में भी देखिए काफी vacancy जारी की गई है 147 Maths में 153 है Biology में 67 है अपना जो है विश्य इसमें देखें बहारी राज्य के केनिरेट बिल्कुल आविदन कर सकते हैं Commerce में 340 vacancy है Commerce में भी काफी अधिक है 35 vacancy drawing में 6 music में है 37 physical education में है Coach wrestling में एक vacancy है Coco में एक vacancy है होकी में एक है और football में 3 vacancy है ठीक है तो यह पूरा जो है वो पदों का विबरंट था Category wise General category SCST OBC MBC EWS इस तरीके से इनों ने इसको बाटा है यहाँ पर देखेंगे आप प्राजिस्तान लोग सिवाय योग की official website पर news and event section में यहाँ पर 25,10,2024 को advertisement number है 19 oblique 2024,25 school education 2024 11,12 को पढ़ाने के लिए यह vacancy जारी की गई है काफी अच्छी vacancy है यह जो भी candidate आविदन करना चाहेंगे बिल्कुल आविदन करें अगर आपका विश्य है qualification चेक कर लेते हैं अनिवारे section को योग केता हैं यहाँ पर क्या कही गई है उप्योक्त पद करम संख्या 1 से 11 तक FM 13 से 15 तक यानि 1 से लेकर 15 तक qualification आपकी मागी गई है post graduation subject में आप post graduate हो और degree या diploma आपका education में होना चाहिए ठीक है degree यानि B.A.D. होना चाहिए और कोई भी diploma होना चाहिए education में यह आप ध्यान में रखें ठीक है post graduate प्लस degree या diploma आपका education में हो next जो है पद करम संख्या 12 है उसके लिए यानि agriculture जो विशय है post graduate agriculture research in home science तो 12 पर देख लेते हैं 12 पर कौन सा विशय है 12 पर है home science home science के लिए इन्होंने कहा है home science के लिए कहा है कि post graduate हो agriculture research में home science में साथ में इसमें भी degree या diploma आपका होना चाहिए ठीक है तो यहाँ पर सभी में यही है कि post graduate के साथ में आपके पास degree या diploma B.E.D. हो सकता है या कोई भी diploma हो सकता है education में होना चाहिए ठीक है चलिए physical education teacher के लिए इन्होंने कहा है graduation भी हो सकता है या post graduation हो सकता है physical education में साथ में जो है MP.E.D. मांग रहे हैं अब देख लेते हैं अब salary तो काफी अच्छी है आप देख रहे हैं level 12 के according salary रहेगी बहुत बहुत अच्छी salary है राजे सरकार के नियमान उसार जो provision period होगा परविक्षा काल इसमें नियत मासिक वेतन भी जो है दिया जाएगा 21 से लेकर 40 वर्ष तक के canary rate आविदन कर सकते हैं आयू सीवा में छूट जो रहेगी वो राजिस्थान के निवासियों को ही रहेगी राजिस्थान राज्जे के A.C.S.T. अन्ने पिश्ड़ावर आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग 5 साल की छूट रहेगी जो पूरस वर्ग है उनकी और 10 वर्ष की छूट रहेगी महिलाओं की सामानने कैटिग्री की जो महिला है उनको 5 वर्ष की छूट है जाए किसी भी राज्जी की हैं अगर आविदन करने के चुक है बाकि सामानने वर्ग के जो पूरस अभ्यरती हैं तो उनकी 40 यर तक है विद्वा विछिन विवाह महला इनकी जो है कोई भी अधिक्तम आयू सीमा नहीं है परिक्षा का इस्थान जो है वो ओफिशल वेबसाइट पर जारी हो जाएगा जब आप लोगों को बता दिया जाएगा इसमें एक्जाम रहेगा परिक्षा की योजना पार्ठेग्रम विश्रित पार्ठेग्रम आयो की वेबसाइट पर प्रत्थक रूप से जारी किया जाएगा तो इसमें जो है आविदन की जो अविधी है तो पांच नवंबर से स्टार्ट हो जाएगे और कफी जो है समय पूरा वन मंत का 4 दिसंबर तक चलेंगे आराम से जो है सो समझ के ध्यान से भरियेगा कोई मिस्टेक नहीं करना है क्योंकि अगर आप मिस्टेक करते हैं फॉर्म में तो आगे प्रॉब्लम हो जाती है syllabus भी जो है इनों ने दिया है schema and syllabus इसमें जो है सबसे पहले history of राजिस्तान Indian history ये पूछा जाएगा उसके मैट्स है current affair है journal science है quality geography है राजिस्तान की इंडिया की educational psychology है ठीक है फिर subject की जो नॉलेज है ये पूछी जाएगी तो इसमें सबसे ज़्यादा वेटेज जो रहता है ये 12th की बुक का रहता है ध्यान में रखें 12th की बुक का जो है 60% वेटेज रहता है चीक है उसके बाद जो है ग्रैजवेशन लेवल की बुक्स पढ़नी है पोस्ट ग्रैजवेट लेवल का जो है यहाँ पर वेटेज बहुत कम रहता है ये आप ध्यान वरके 60% तो आपका सीनियर सेकेंडरी लेवल का रहता है तो ये पूरा सले बस देख लेंगे आप जो भी गैनिरेट अप्लाय करने क इच्छोक रहेंगे ऑफिशल वेबसाइट पर चलें आएं यहाँ पर आपको राइट साइट में न्यूज एंड इवेंट में देखेगा व्यू आल पर क्लिक कर लेंगे और उसके बाद जो है यहाँ पर 25 अक्टूबर की डेट में अबर्टीजमेंट नमबर 19 और टूथा चुरार वेकेंसी काफी टाइम के बाद जो है वेकेंसी देखने को मिली है जो भी कैंडिडेट आविधन करने के चुक है ओफिशल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दिया जाएगा थेंक्यू